Hello good morning and welcome back to my channel. तो सुबह का टाइम है तो सुबह का ठीक पाँच बज चुका है और आप मौसम देख सकते हो, मौसम कितना ही ज़्यादा बदल चुका है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे। वैसे उम्मीद नहीं थी मुझे कि आज भी बारिश होगी, मुझे लगा कि शायद कल रात की तरह ना बादल ही गरजते चले जाएंगे, बट रात को ना बादल बहुत ज़्यादा गरज रहे थे। हमें लगा कि शायद हो सकता है कि बारिश आए, बट नहीं आई। सुबह बारिश आ गई, बहुत अच्छा मौसम हो गया, बहुत ज़्यादा ही। अब पता है एक काम करने में भी बड़ा मज़ा आएगा, क्योंकि गर्मी जब होती है तो मन नहीं करता कुछ भी करने का, ना काम करने का, कुछ भी करने का मन नहीं करता। बट अब एनर्जी थोड़ी सी आ गई है मेरे अंदर। और मैं ना पता है एक घंटा मैं अपने हाँ इस वाले बालकनी में बैठी रही, एक घंटा बैठी रही और उसके बाद जो है ना फिर मैं उठी और मैंने फिर दूसरी वाली बालकनी में आई तो हालत मैंने अपनी इस वाली बालकनी की देखी, बहुत ही ज़्यादा गंदी हो रखी है, बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हो ना कितना ज़्यादा। और पता है इतनी तेज़ ज़्यादा हवा चल रही थी ना कि पौधे जो है ना मेरे चार पौधे जो है ना वो गिर चुके हैं, तो, तो उनको मैं अभी उठा के रखूँगी और थोड़ी देर इस वाले बालकनी के भी मज़े लूँगी। वैसे ना इस वाले बालकनी के मज़े मतलब कि यहाँ का जो व्यू है ना थोड़ा सा अच्छा सा नहीं लगता, जो बेडरूम वाली बालकनी है ना वहाँ का व्यू बहुत अच्छा लगता है, तो मैं ज़्यादातर उसी उसी वाली बालकनी में रहती हूँ जब भी ऐसा मौसम होता है। तो बस अभी जो यहाँ के जो पौधे जो गिर गए हैं उसको मैंने अभी उठा के ठीक कर दिए हैं और अब मैं जाऊँगी किचन वाली बालकनी में। तो किचन की हालत आप देख सकते हो, जो मेरा मॉप का जो है, मॉप जो स्टैंड है ना वो भी टूट चुका है। तो आप मैं भी आपको दिखाती हूँ, ये देखिए ये पड़ा इसका आधा टुकड़ा।
हेलो गुड मॉर्निंग और मैं सुबह के ना पता है वैसे तो पाँच बजे उठ गई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज हवा चल रही थी ना, बहुत ही ज़्यादा ही चल रही थी हवा तेज। तो जब देखा बाहर का मौसम बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो रहा था, बहुत देर एक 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 घंटा तो मैं बाहर ही बैठी रही, अपने मतलब नज़ारे को ही देखती रही, व्यू भी देखती रही, इतनी ठंडी ठंडी हवा, बारिश भी शुरू हो गई। और उसके बाद फिर मुझे आवाज़ आने लगी कि पेड़ पौधे कहीं गिर रहे हैं क्या है। तो दूसरी वाली बालकनी में आई ना तो आपने देखा ही था क्या हाल हो रहा है बालकनी का, तो पौधे गिरे उसको ठीक करके आई हूँ। बालकनी बिल्कुल गंदी हो चुकी है, सारी बालकनी बहुत गंदी हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा ही। और इस वाले बालकनी का भी, किचन वाली बालकनी का भी हाल ख़राब हो रखा है। तो मौसम तो बहुत अच्छा हो गया है, नो डाउट, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया है। पूरे मैंने वैसे घर के ना जो गेट है वो बंद करते, पर जो मेन गेट है ना वो मैंने ओपन रखा है क्योंकि ताकि ताज़ी हवा अंदर आए। और जो रूम जो है ना, पूरा जो घर है ना वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है, एसी की कोई ज़रूरत नहीं है, कहीं से नहीं लगा कि मुझे एसी आज चलाना पड़ेगा। बहुत अच्छा मौसम हो चुका है। और आज जो है ना मुझे सफाई भी करनी है, तो उससे पहले मैं सोच रही हूँ कि नाश्ता बना लूँ। नाश्ता बनाने से पहले मैं ये सोच रही, मैंने ना देखो मैंने अपने बाल वाल सब खोले हुए ना क्योंकि मुझे ना नहाने के लिए जाना था। मैं जैसे ही मैंने ब्रश वगैरह किया तो बहुत ज़्यादा ही ठंडा पानी आ रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं जैसे क्या कहते हैं, ठंड शुरू हो गई हो तो इतना ज़्यादा ठंडा पानी आ रहा था। मैंने गीज़र ऑन किया तो गीज़र ऑन हुआ नहीं तो शायद जो पावर वाली लाइट आती है ना, वो नहीं आ रही है। और जैसे नॉर्मल जैसे पंखे जल जाते हैं, वो वाली आ रही है, जैसे अभी लाइट जल रही है ये, पर पावर वाली नहीं आ रही है और फ्रिज भी नहीं चल रहा है तो इसलिए वो नहीं चला। तो पहले फिर मैंने सोचा कि चलो पहले मैं breakfast बना लेती हूँ, पूजा ये कर लेंगे। और breakfast में आज मैं बनाऊंगी सैंडविच, और सैंडविच बनाऊंगी तो उसकी सारी तैयारी जो है ना रात को ही हो गई थी। वैसे बस ब्रेड नहीं थी, जो कि ब्रेड आई है अभी। तो मैं ना जब भी मैं एक दिन पहले ही सोच लेती हूँ कि क्या बनाना है, तो उसके अकॉर्डिंग जो अगर सामान होता है तो ठीक है, नहीं होता तो मैं रात को ही मंगवा के रख लेती हूँ। तो ये है, और ब्रेड नहीं थी तो ब्रेड मंगवा ली है। तो बस अभी मेरा दूध बॉईल हो रहा है, उसके बाद जो है ना मैं करती हूँ सैंडविच की तैयारी। और ये दोनों भी सो रही हैं, ठीक है। उसके बाद जो है ना मुझे घर को क्लीन करना है। वैसे तो जो दोनों रूम है कल मैंने उसको अच्छे से साफ किया था, कल रूम भी साफ किया था और किचन भी साफ की थी, बट अब लिविंग रूम रह गया तो, तो मैं कहती कि चलो मैं आज करूँगी, मतलब कल मैं कह रही थी कि मैं आज करूँगी तो आज ही करूँगी। और उसके साथ साथ जो है ना बालकनी बड़ी गंदी हो चुकी, आपने देखा ही था, बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है, तो वो करूँगी, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आ, फिर जाके नहा लूँगी। अभी तो खैर अभी पॉसिबल नहीं, पानी बहुत ठंडा है।
तो मैंने एक ना सैंडविच की तैयारी कर ली है। तो मैंने इसके लिए चॉपिंग चॉपिंग किया है टमाटर, प्याज और खीरा। तो मतलब पूरा ज़्यादा बारीक नहीं किया है, थोड़ा सा दरदरा छोड़ दिया है। और ना मैंने इसमें मेयोनीज़ डाल दिया है। तो आप चाहो ना उसमें चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो भी डाल सकते हो, बट हमें ना सिंपल ही पसंद है तो हम सिंपल ही खाते हैं। आरना भी बड़ी मज़े से खा लेती है, बहुत ही ज़्यादा स्वाद बनता है। तो उसमें क्या होता है, चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डालने के बाद ना क्या होता है कि ना एक पिज़्ज़ा वाला स्वाद आ जाता है। तो हम तो वैसे नहीं खाते हैं, बहुत ही कम खाते हैं, इसलिए मैं अपने पास रखती भी नहीं हूँ इस। और जो चिली फ्लेक्स है ना वो तो खैर मैं रख लेती हूँ, बट मेरे पास अभी है भी नहीं और इसलिए मैंने डाला भी नहीं है। तो अभी मैंने जो है ना सैंडविच वगैरह वो हमने नाश्ता कर लिया है। मेरे हस्बैंड भी उठ चुके हैं और उन्होंने भी नाश्ता कर लिया है। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि ना आज जो है ना सबकी बालकनियाँ जो है ना साफ़ हो रही है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गंदी हो चुकी है। ऊपर से लेके नीचे तक सब बालकनी अपनी साफ़ कर रहे हैं, कुछ थोड़े दूर भी कर रहे हैं जो कि मैंने आपको दिखाया नहीं था। और मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि ना आज ना ये वाला जो ग्रास है ना आज इसको वॉश कर दो। वैसे तो मैं ऊपर ही ऊपर झाड़ू लगा रही थी, फिर फिर मैंने सोचा कि चलो कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी दिनों से बिछी हुई भी थी और काफ़ी धूल मिट्टी भी इसमें चली गई हुई, क्योंकि तीन चार दिनों से धूल भरी आंधी जो चल रही थी इसलिए। तो मैं अभी छोटी वाली जो बालकनी है उसको मैं क्लीन कर रही हूँ बहुत अच्छे से, सारे पौधों में पानी भी मैं डाल दूँगी। और टाइम जो था ना यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका था क्योंकि आ, क्या कहते हैं टाइम थोड़ा लग जाता है जब हम सफाई करते हैं, जब उसकी तैयारी करते हैं थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और दूसरा ये कि जब हम कुछ चीज़ शूट करते हैं ना तो उस कैमरे को सेट करने में भी थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो बस यही है। और जो छोटी वाली बालकनी है ना उसको मैंने साफ़ कर कर आ गई हूँ। और अब मैं ये वाली जो ये वाला जो रूम है ना इसको भी आज मैं पानी से वॉश कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम से ना मैं इस तरीके से सफाई कर नहीं रही थी क्योंकि मुझे डॉक्टर ने मना किया हुआ था कि अभी आपको ज़्यादा हैवी काम नहीं करना है, झुकने वाला काम नहीं करना है, तो इस वजह से मैं नहीं कर रही थी। बट <clears throat> अभी क्या है ना कि मैं सारी चीज़ें जो है ना डॉक्टर से मैं पूछ पूछ के कर रही हूँ कि अब अब मैं इस टाइम पर क्या कर सकती हूँ। बट अब डॉक्टर ने बोला है कि तुम अब जो है ना मतलब मैं जो हूँ ना अब मैं थोड़े बहुत जो काम है किचन के या वैसे अब मैं करना स्टार्ट कर सकती हूँ क्योंकि अभी जो है ना मुझे फोर्थ मंथ लग चुका है इसलिए। तो आप देख सकते हो ना कि जो ग्रास है ना मैंने इसको मैंने मतलब सर्फ का पानी डाला है और उसके बाद जो है ना मैं इस तरीके से इसको वॉश कर रही हूँ ताकि जितना भी सर्फ है और जो धूल मिट्टी है वो सब नीचे आ जाए। तो मैंने जब उसको जो ग्रास को ना अभी सूखने के लिए रख दिया है और वो भी वॉशरूम में ही है, अभी मैंने बालकनी को साफ़ कर दिया है, इस वजह से मैंने वहाँ पर नहीं रखा है। और अब बारी आती है डाइनिंग एरिया की, मतलब डाइनिंग टेबल की, तो उसको मैं अच्छे से क्लीन कर रही हूँ। और इसके ऊपर जो मैंने दूसरा वाला जो बिछाया हुआ था वो मैंने निकाल दिया है, तो ये वाला लगा दिया। चेंज करते रहो तो अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है और ना थोड़ा सा नया नया सा भी हमें फील होता है। और अब मैं काफ़ी टाइम बाद मैंने जैसे कि आपको बताया कि इस तरीके से सफाई कर रही हूँ, वैसे तो मैं मॉप से कर रही थी और हाँ मॉप से ही कर रही थी, हाथ से भी नहीं लगा रही मैं पोछा, और मुझे हाथ से पोछा लगाने में अभी मुझे मना किया हुआ है। तो मैं ना जब भी हफ्ते में एक बार जो है ना अपना वेट चेक ज़रूर करती हूँ, पर मेरा वेट जो है ना वो बढ़ ही नहीं रहा है। डॉक्टर ने भी पूछा था बट डॉक्टर कहते हैं अभी धीरे धीरे बढ़ेगा, एकदम से नहीं बढ़ जाएगा, इसलिए तो मैं करती रहती हूँ। मैं थोड़ी सनकी सी हो गई हूँ, बार बार अपना वेट चेक करती रहती हूँ ना, इसलिए तो मेरे हस्बैंड भी बड़े परेशान है, कहते हैं क्या तुम बार बार हर हफ्ते में एक बार चेक करती रहती हो। तो वही है। और इस तरीके से सफाई करने से ना पता मुझे तो वैसे ही बहुत पसंद है। आपने देखा होगा मेरे पुराने व्लॉग्स में मैंने ये वाली सफाई जो है ना कितनी बार मैंने की है और मुझे अच्छा भी लगता है, क्योंकि ना एक तो क्या है कि घर में छोटा बच्चा भी होता है और ना इस तरीके से सफाई करे करते हैं ना तो एक तो बहुत अच्छे से सफाई भी हो जाती है और एक ना पॉजिटिव मतलब एक बहुत अच्छी सी फीलिंग आती है मन में, बहुत अच्छी सी। कौन कौन ऐसे करता है मुझे बताइएगा। और हाँ मैं आपको बता दूं कि ना ये एक मेरे पास पुराना आया था, एक कमेंट आया था कि मेरे जो फर्नीचर है वो ख़राब नहीं होते। अब तो नहीं, मेरे कोई फर्नीचर ऐसा कभी भी ख़राब नहीं हुआ है। अगर ख़राब हुआ होता तो मैं ऐसे सफाई नहीं करती, नॉर्मली पोछा लगा लेती। बट और अभी मैं ना पैर से वाला ये, ये जो वुडन का फ्लोर है ना तो भाई इस पर ना जो है ना मैं पैर से पोछा लगा रही हूँ, मैं इस पर पानी डाल के नहीं साफ़ करती हूँ, इस तरीके से इसको क्लीन करती हूँ और ईज़िली साफ़ हो जाता है ये। तो बस यहाँ पर पोछा लगाने के बाद फिर मैं सीधा जो है ना अपना खाना वगैरह बनाऊंगी, लंच बनाऊंगी, क्योंकि टाइम जो है ना दो बज चुका है और मेरा जो क्लीनिंग का जो काम है वो भी मेरा ख़त्म हो चुका है। तो फाइनली अब मैं मिलूँगी बाद में।
तो ये हो गया है नेक्स्ट डे, मतलब कि मंगलवार, और आप सभी को फिर से गुड मॉर्निंग। और कल जो था ना मतलब साफ सफाई करने के बाद ना तो वही मैं खाना बनाने की चली गई थी। उसके बाद खाना बना तीन बजे करीब, तो फिर हमने खाना खाया, फिर वही थोड़ा सा बैठे, फिर शाम का टाइम हो गया था, मतलब काम हो गया था शाम का। उसके बाद जो था ना वीडियो को कंटिन्यू कर ही नहीं पाई, तो इसलिए मैं अब मैं वीडियो कंटिन्यू कर रही हूँ। आरना जल्दी उठ चुकी है, आज हम दोनों उठ गए हैं। मौसम अभी भी ठंडा है पर जो है ना धूप निकल गई है। और आरना को मैं दे रही हूँ चोकोस दूध, और ना उसको आज पराठा नहीं खाना था तो मुझसे कह रही थी कि मम्मा आज मुझे चोकोस और दूध दे दो। तो वही जो पैकेट था इसके पापा लेकर आए थे, तो आधा जो था रात को उसने फिनिश कर दिया था और आधा जो है ना ये अब फिनिश करेगी। अब इसके बाद जो है ना मैं नया जो पैकेट है वो मैं ओपन करूँगी, बड़ा वाला लेकर आए हैं इस बार, तो उसको मुझे कंटेनर में फिल करना है। तो आरना को पहले मैं इसको नाश्ता करवा देती हूँ, बाद में फिर हम मैं नहाकर फिर नाश्ता बनाऊँगी। तो ये है मेरा सुबह का रूटीन, जो अब वैसे भी ना सुबह का डेली एक जैसा तो रहता नहीं है रूटीन, अलग-अलग ही रहता है। तो चलिए अपना व्लॉग यहीं पर ही एंड करते हैं, और क्योंकि मुझे ये वीडियो आज एडिट करनी है और आज ही मुझे अपलोड करनी है, इसलिए तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर।